और अब खबर महंत की मौत की मिस्ट्री से जुड़ी। अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष महंत नरेंद्र गिरी का प्रयागराज के स्वरूप रानी अस्पताल में पोस्टमार्टम किया गया। पांच डॉक्टरों के पैनल ने महंत नरेंद्र गिरी के शव का पोस्टमार्टम किया। करीब दो घंटे तक पोस्टमार्टम चला और इस दौरान प्रयागराज के सभी बड़े आला अधिकारी, आईजी रेंज समेत जिलाधिकारी भी मौजूद रहे। पोस्टमार्टम की वीडियोग्राफी भी करवाई गई है। साथ ही यह भी बताया जा रहा है कि मौके पर ही रिपोर्ट को सील कर दिया गया है। हालांकि क्या कुछ इस रिपोर्ट के अंदर है अब इसका सामने आना बाकी है। सच्चाई काफी हद तक इस रिपोर्ट के जरिए सामने आ भी जाएगी। पोस्टमार्टम के बाद स्वरूप रानी अस्पताल से महंत का पार्थिव शरीर मठ लाया गया। मठ से पूजा अर्चना के बाद पूरे विधि विधान के साथ पार्थिव शरीर को संगम ले जाया जाएगा। इसके बाद उनके पार्थिव शरीर को लेटे हनुमान मंदिर में अंतिम दर्शन के लिए रखा जाएगा और फिर वहां से बाघंबरी मठ में लाया जाएगा, जहां दोपहर 12 बजे उन्हें भू समाधि दी जाएगी। सनातन धर्म के मुताबिक भू समाधि उन्हें दी जाएगी और साथ ही इसकी तैयारियां भी पूरी की गई हैं। सुसाइड नोट में दरअसल उन्होंने नींबू के पेड़ के नीचे समाधि की बात कही। उसी जगह पर उन्हें समाधि दी जाएगी, जहां सनातन धर्म की परंपराओं के मुताबिक ही उनके अंतिम संस्कार की तैयारी भी चल रही है। और हमारे सहयोगी अजीत ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ मौजूद है। अजीत, हालांकि अब तक तो तैयारियां मेरे ख्याल से पूरी हो भी चुकी होंगी, क्योंकि अब भू समाधि देने का वक्त भी बेहद करीब आ चुका है। फिर भी आपके जरिए हम चाहेंगे कि वो तस्वीरें सामने आए जहां पर तैयारियां की गई हैं और किस तरह ये पूरा गमगीन माहौल इस वक्त नजर आ रहा है।
देखिए, बिल्कुल आपको सीधी तस्वीरें दिखाएंगे। महंत नरेंद्र गिरी का पार्थिव शरीर उस रथ पर देखिए रखते हुए आप सीधे तस्वीरें News18 India पर देख सकती हैं। बलबीर गिरी जो उनके उत्तराधिकारी हैं वो वहां देखिए पहुंच चुके हैं। उनके पार्थिव शरीर को रथ में रख दिया गया है। एम्बुलेंस से उनको लाल कपड़े यानी जो भगवा कलर होता है, जो संतों की एक परंपरा होती है, वो आपको दिखाई देती है। वो कहीं ना कहीं जो पूरी तस्वीर है वो आप वहां देख सकते हैं कि सारे संत हैं वहां, संत रोते हुए भी आपको दिखाई देंगे। और उनके पार्थिव शरीर को पोस्टमार्टम लगभग दो घंटे करने के बाद अब लाया गया यहाँ एम्बुलेंस से बाघंबरी मठ में। वहां से उनके पार्थिव शरीर को जो विधि विधान जो विधि विधान होता है उसके उसके जरिए वहां पर बाकायदा जो प्रक्रिया होती है उसको पूरा करके अब उनके पार्थिव शरीर को सबीना उनके ये देखिए आप सीधे तस्वीरें देख सकते हैं कि जो उनका पार्थिव शरीर है वो रखा गया है रथ में और यहाँ से उन्हें संगम तट ले जाया जा रहा है, जहां उन्हें स्नान कराया जाएगा बाकायदा रीति रिवाज के तहत और फिर लेटे हनुमान मंदिर ले जाए जाएंगे।
जी जी अजीत,
वहां से फिर।
बिल्कुल, अब एक घंटे से भी कम वक्त बचा है भू समाधि।